How to fix fetching attachment Gmail Android not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो अटैचमेंट वगैरह है वो आप सेंड करते वक्त दोस्तों जीरो में अटक जाते हैं या फिर आपका जो अटैचमेंट वगैरह है वो काम नहीं कर रहा है जीमेल के अंदर पे, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो वीडियो को यहाँ पर अंत तक देखें और सॉल्यूशन को फॉलो करें। आपका जो प्रॉब्लम है इस वीडियो को देखने के बाद डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों जो भी पॉसिबल सॉल्यूशन है वो सब कुछ मैं आपको शो करके बताऊंगा। तो एक ना एक सॉल्यूशन यहाँ पर दोस्तों काम जरूर कर जाएगा और आपका जो यहाँ पर Fetching Attachment है वो भी सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> तो चलिए यहाँ पर वीडियो को हम जो है बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप जाके चैनल को भी सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ दोस्तों आपको जो bell icon दिखाई दे रहा है उसको भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर जो है फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहाँ पर जल्दी से शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें यहाँ पर क्या करना है, यदि, अ, Fetching Attachment जो है वो काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों आपको चेक करना है आपका इंटरनेट कनेक्शन। ठीक है, डेटा कनेक्शन का यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है तो डेटा कनेक्शन को एक बार स्विच ऑफ कीजिए, नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कीजिए। और दोस्तों यदि आपने कोई प्रॉक्सी नेटवर्क वगैरह चलाया हुआ है तो प्रॉक्सी नेटवर्क को यहाँ पर ऑफ करें। ठीक है, प्रॉक्सी नेटवर्क यहाँ पर दोस्तों वो होता है जो, आ, वीपीएन यहाँ पर दोस्तों आप इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो वीपीएन यहाँ पर कोई भी ऑन नहीं होना चाहिए, तो आपको मेक श्योर होना पड़ेगा। रिसेंट बटन पर क्लिक करके जितने भी एप्लीकेशन है सबको क्लोज कीजिए। उसके बाद दोस्तों जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। ठीक है, या तो फिर दोस्तों सेटिंग पर जाने से पहले आप दोबारा से एक बार जाके ट्राई कर सकते हैं। पहले तो आपको नेटवर्क कनेक्शन का सॉल्यूशन यहाँ पर करना होगा। उसके बाद दोस्तों रिसेंट बटन पर क्लिक करके सारे एप्लीकेशन को क्लोज करना है, दोबारा से जीमेल पर जाना है और चेक करना है प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होते। यदि प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, यदि नहीं होते तो दोस्तों आपको सेटिंग पर आके स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है और यहाँ आपको सेलेक्ट करना है आपका एप्लीकेशंस। ठीक है, ऐप्स। उसमें जाने के बाद मैनेज ऐप पर जाइए, मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन दिख जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको, अ, सेलेक्ट करना है आपका जीमेल एप्लीकेशन। ठीक है, जीमेल एप्लीकेशन, गूगल एप्लीकेशन। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो हमें जो है जीमेल पर जाना है। उसके बाद दोस्तों इसको कर देना है फोर्स स्टॉप, सारे सारे इसका डेटा को यहाँ पर क्लियर अप कर देना है। डेटा क्लियर अप करने के बाद ऐप परमिशन पर जाइए, सारे परमिशंस को अलाउ कीजिए, स्पेशली इसका स्टोरेज। ठीक है, तो ऐसा करने के बाद दोस्तों रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस पर जाके इन बटन्स को बंद करके एक बार ऑन कर दीजिए और ओके कर दीजिए। उसके बाद बैक कीजिए और यहाँ पर दोस्तों एक बार गूगल को सर्च कीजिए। ठीक है, गूगल यहाँ पर सर्च कीजिए, आ, ये नहीं है तो हमें थ्री डॉट्स पर क्लिक करके शो ऑल ऐप करना है। उसके बाद गूगल यहाँ पर सर्च करना है। तो दोस्तों ये रहा गूगल। तो उसमें जाके दोस्तों आपको क्या करना है, फोर्स स्टॉप करके गूगल को भी क्लियर डेटा कर देना है, ठीक है। मैनेज स्पेस पर जाके आपको क्लियर डेटा करना होगा, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद इसका परमिशन पर जाके सारे परमिशंस को अलाउ कीजिए, ठीक है, स्पेशली इसका स्टोरेज, ठीक है। स्टोरेज यहाँ पर इनेबल होना बहुत ही ज़रूरी है, इनेबल कीजिए। उसके बाद दोस्तों बैक कीजिए, डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और दोस्तों देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो बस आपको ये सॉल्यूशन यहाँ पर फॉलो करना है। उसके बाद दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा अटैचमेंट के रिगार्डिंग पर। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर मैं आपको लास्ट टिप बता देता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं। आप दोस्तों जाइए अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र पे, ठीक है, गूगल क्रोम पर जाइए और दोस्तों आप अपना डेस्कटॉप मोड यूज़ कर लीजिए, ठीक है। तो गूगल क्रोम पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डेस्कटॉप मोड मिल जाएगा। तो आपको मैं आइए शो कर देता हूँ। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर होम बटन और दोस्तों आप यदि थ्री लाइंस ऊपर जो है उसमें क्लिक करते तो ये हो गया दोस्तों डेस्कटॉप साइट, ठीक है। तो डेस्कटॉप साइट की मदद से आपको जीमेल यहाँ पर लॉगिन करना है। तो जीमेल दोस्तों आप गूगल क्रोम पर यूज़ कीजिए और दोस्तों वहीं से आप अटैचमेंट का पूरा सॉल्यूशन कर लीजिए, ठीक है। अटैचमेंट वहीं से आप सेंड कीजिए, रिसीव कीजिए और गूगल क्रोम पर जो है दोस्तों डेस्कटॉप मोड यूज़ करते हैं तो प्रॉब्लम आपको बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों जो हमारे एप्लीकेशंस पर चलने में दिक्कत होते हैं वो सब दोस्तों गूगल क्रोम के डेस्कटॉप वर्जन पे सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ आपका सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। यदि इसके रिगार्डिंग पर आपको किसी भी तरह का इशू, किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो आप हमें मैसेज करके बता सकते हैं Twitter पे, या तो फिर आप हमें comment करके बताइए कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम आपको किस तरह से आ रहा है, कैसे आ रहा है, ठीक है, ताकि हमें भी यहाँ पर समझ में आ जाए कि आपका एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है, तो उसका सॉल्यूशन हम यहाँ पर आपको दे सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.